किसी भी कार्य के आरंभ में दीप प्रागट्य होता है तो वह कार्य प्रकाशित ही होता रहता है। अग्नि को नारायण कहा गया है, सूर्य को नारायण कहा गया है, क्योंकि प्रकाश है। और वेदांत में प्रकाश को ही ब्रह्म कहा गया। ब्रह्म परम प्रकाश रूप है। वह जो निराकार ब्रह्म है वह प्रकाश रूप है। तो आरंभ में ब्रह्मानुभूति, ब्रह्मार्पण करना, ये हम सभी सनातन धर्मावलंबियों का यह विशेष एक नियम है। उस नियम के तहत दीप प्रागट्य में ये सभी गणमान्य पदाधिकारी उपस्थित रहे। आस्था पर और आस्था भजन चैनल पर सुनने वाले सभी श्रोताओं का व्यासपीठ से अभिनंदन करता हूं। और बिलासपुर की धरा से, भगवान राम के ननिहाल से, छत्तीसगढ़ की धरा से देश विदेश में बैठे रहे जो सभी श्रोतागण चैनल के माध्यम से कथा सुन रहे हैं, उन सभी श्रोताओं का बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत। इसके पूर्व अभी अमरावती में कथा चल रही थी। तीन दिन कथा हुई और चौथे दिन एक बहुत दुखद घटना घटी। जो हमारे माता पिता, जो हमारे गुरुदेव सशरीर आशीर्वाद देते थे, अचानक चलते फिरते ही वह साकेतवासी हो गए। देवलोक गमन हुआ उनका। और मेरे लिए वो बहुत असहनीय पीड़ा रही। अभी भी मैं उस दुख से उबर नहीं पा रहा हूं। मैंने भगवान को प्रत्यक्ष तो नहीं देखा, लेकिन गुरुदेव के रूप में मैंने भगवान का सदैव दर्शन किया। भगवान का साक्षात स्वरूप हमारे गुरुदेव, वह मेरे गुरुदेव थे, इसलिए मैं प्रशंसा नहीं करता, क्योंकि वह उस योग्य थे। अभी जब घाट पर जब क्षौर कर्म करा रहा था, अपने बाल उतरवा रहा था, तो जो नाई बाल उतारने आया उसके आंख में आंसू थे। तो मैंने उसको पूछा, वो कहीं झोपड़े में रहता है गंगा के तीर पर, तो मैंने उसको पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? तो और रोने लगा। उसने कहा कि महाराज आपको पता नहीं है, जो गुरुदेव देहावसान हुआ जिनका, वो हर महीने मेरी झोपड़ी में आटे की बोरी भिजवाया करते थे। कभी कोई परिचय नहीं था उनसे, लेकिन ऐसे कई झोपड़ियों में कई गरीबों पर वो सहज करुणा कर देते थे। इस कारण मैं कहता हूं, ऐसे महापुरुष, ऐसी महान आत्मा धरती पर बहुत कम होती हैं। भारतवर्ष के वे शिष्य, वे भक्त परम सौभाग्यशाली रहे जिनको हमारे गुरुदेव का लाड प्यार मिला, जिनको आशीर्वाद मिला। हमारे गुरुदेव बाल्यकालिक अवस्था से ही संत परिवेश में थे और यहाँ बिलासपुर से जो बहुत नज़दीक एक पावन तीर्थ है, माँ नर्मदा की उद्गम स्थली है, इसी धरा पर लगभग ग्यारह वर्ष तक केवल दूध पीकर आराधना किए, तपस्या किए और इसी धरा पर उनको माँ की साक्षात अनुभूति हुई, साक्षात्कार हुआ और यहाँ से उन्होंने अपने जीवन की यात्रा शुरू की थी। संपूर्ण भारतवर्ष में सनातन धर्म का प्रचार किया और आज मेरे जैसे उनके कई शिष्य केवल भारतवर्ष में ही नहीं, पूरी दुनिया में सनातन धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। ऐसे महापुरुष के चरणों में शत शत नमन करते हुए, प्रणाम करते हुए कथा का शुभारंभ हम करेंगे। वैसे हरिद्वार से आने का मन तो नहीं था, लेकिन हानि लाभ जीवन मरण यश अपयश विधि हाथ, इस दोहे को स्मरण करते हुए, और राठौर साहब का इतना भाव था, इतना प्रेम था कि मैं उनको मना न कर पाया और मैंने कहा कि ठीक है, कितनी भी बड़ी दुखद घटना हो, लेकिन राम जी का गुणगान बंद नहीं होना चाहिए। यह तो व्यक्तिगत मनुष्य का अपना प्रेम होता है, अपना लगाव होता है। ये नितांत सत्य है कि जो आए हैं उनको जाना है, जो जन्मे हैं उनकी मृत्यु भी है, ये नितांत सत्य है।
महाभारत का बड़ा प्यारा प्रसंग है। महाराज युधिष्ठिर को यक्ष ने प्रश्न किया कि हे राजन, संसार में सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है? तो धर्मराज युधिष्ठिर ने यही कहा कि सबसे बड़ा संसार में आश्चर्य यही है कि हर कोई दूसरे को मृत्यु प्राप्त करते हुए देखता है, फिर भी उसको यह लगता है कि मैं कभी मरूंगा नहीं। यही संसार का सबसे बड़ा आश्चर्य है। जाना सभी को है, लेकिन हम इस बात को भूल चुके होते हैं। श्रीमद् भागवत में शुकदेव ने राजा परीक्षित को बड़ा प्यारा ज्ञान दिया। संयोग वियोग ये मिथ्या होती है, ये बात उनको अच्छी तरह से समझा दिया। लेकिन फिर भी अंतिम दिन जब आचार्य पूज्य शुकदेव विदा होने लगे तो राजा परीक्षित के आंख में अश्रु थे। एक आत्मीयता, एक लगाव के कारण व्यासपीठ पर बैठते बैठते इतने वर्षों में इतना तो परमात्मा की कृपा से अनुभव हुआ कि इस नश्वर शरीर को एक दिन जाना है, लेकिन फिर भी एक आत्मीयता और एक प्रेम के कारण मनुष्य जीवन है, पीड़ा होती है, दुख होता है, फिर भी राम जी के चरित्र पर हम सभी लोग प्रेम रखते हुए सात दिनों तक भगवान राम के चरित्र का हम सब लोग दर्शन करें और अपने जीवन को धन्य बनाने का प्रयास करें। इसी भाव से हम राम कथा का आनंद लेंगे। नियम ये होता है कि प्रथम दिन जिस ग्रंथ की कथा हम शुरू करें उसकी महिमा का गान करना चाहिए, जिसको हम महात्म्य कहते हैं। हमारे बाबा तुलसी में रामचरित मानस का महात्म्य नहीं रखा, क्योंकि राम जी से कौन परिचित नहीं। भारतवर्ष की धरा पर यदि हमारा जन्म हुआ है और हम राम जी से अपरिचित हैं तो ये हमारा दुर्भाग्य है, क्योंकि राम जी यहाँ के प्राणों में हैं, यहाँ की हवाओं में हैं, श्वास श्वास में हैं। इसलिए भगवान राम की इस रामचरितमानस में बाबा तुलसी ने महात्मा का वर्णन नहीं किया। संतों ने अपने अपने ढंग से रामायण का महात्मा वर्णन किया है। रामायण से कौन परिचित नहीं है? हम सभी रामायण से परिचित हैं। भारतवर्ष में अधिकांश लोग भगवान राम को आदर्श मानकर अपने जीवन की शुरुआत करते हैं।
मनुष्य का धर्म क्या है, मनुष्य का कर्तव्य क्या है, परिवार में व्यक्ति का उत्तरदायित्व क्या है, रिश्तों के प्रति मर्यादाएं क्या हैं, ये भगवान राम के चरित्र से ही तो शिक्षा मिलती है। हम्म?
सब्सक्राइब करें shri chinmayanand bapu ji के यूट्यूब चैनल को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें।